इधर देखो, क्यों परेशान हो भाई? अरे भाई मुझे हिंदी और इंग्लिश में साथ में टाइप करना है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और एक्सेल के अंदर, लेकिन मुझे बार बार फॉन्ट में जाकर फॉन्ट चेंज करना पड़ रहा है, इसी की वजह से मैं परेशान हूँ। बस इतनी सी बात, ये लो मेरा जादू का कोट पहनो, आपको आ जाएगा। क्या बात कर रहे हो दोस्तों, मजाक कर रहा हूँ, ये कोई जादुई कोट नहीं है और इस कोट को पहनने से आपका हिंदी और इंग्लिश ऑटोमेटिक टाइप होने वाला नहीं है। मैं बस मजाक कर रहा हूँ, लेकिन मैं बताना चाहता हूँ कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर आप इंग्लिश के साथ साथ हिंदी में अगर टाइप करना चाहते हैं तो आप एक शॉर्टकट की से स्विच हो सकते हैं फॉन्ट के बीच में। कैसे, मैं आपको एक डेमो दिखाना चाहूँगा, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो या एक्सेल हो। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पे स्क्रीन पे मेरे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने टाइप किया है नमस्कार। ओके, अब मैं यहाँ पे इंग्लिश में टाइप करना चाहता हूँ तो मैं कीबोर्ड पे सिंपली एक शॉर्टकट की प्रेस करूंगा, जिसे प्रेस करने के बाद मैं यहाँ पे टाइप करूंगा हेलो। ये देखिए यहाँ पे इंग्लिश में टाइप हो रहा है। फिर से मुझे हिंदी में टाइप करना है तो मैं फिर से एक शॉर्टकट की प्रेस करूंगा और यहाँ पे हिंदी फॉन्ट एक्टिवेट हो जाएगा और मैं यहाँ पे टाइप कर पाऊंगा हिंदी में। यहाँ पे आप देख सकते हैं हिंदी में टाइप हो रहा है। फिर से मैं एक शॉर्टकट की प्रेस कर रहा हूँ, यहाँ पे इंग्लिश में टाइप हो रहा है। वैसे मैं एक्सेल के अंदर भी कर सकता हूँ। यहाँ पे फिलहाल आप देख सकते हैं इंग्लिश में टाइप हो रहा है। मैं हिंदी में टाइप करना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ पे एक शॉर्टकट की प्रेस की, ये हिंदी में टाइप हो गया। तो चलिए जादू का कोट पहन के मैं एक और जादू आपको सिखाने आया हूँ। मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. तो जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में दिखाया कि भाई एक शॉर्टकट की से आप फॉन्ट के बीच में स्विच हो सकते हैं, हिंदी टू इंग्लिश या कोई और भी फॉन्ट आप चाहते हो, आपका मदर टंग का कोई फॉन्ट है तो वो भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। सपोज मुझे यहाँ पे इंग्लिश में टाइप करना है तो मैंने टाइप कर दिया यहाँ पे हेलो I am Satish. तो ये मैंने इंग्लिश में टाइप किया। अब मुझे हिंदी में टाइप करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ऊपर होम टैब में जो फॉन्ट ग्रुप दिखाई दे रहा है यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, इसमें फॉन्ट चेंज करना पड़ेगा। तो ये तो इंग्लिश का फॉन्ट है कैलिब्री, मैं हिंदी करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे हिंदी के लिए जो फॉन्ट मैं इस्तेमाल करता हूँ, फिलहाल मैं शिवाजी 05 राइट ये फॉन्ट यूज़ कर रहा हूँ। तो मैं ये फॉन्ट सेलेक्ट करूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पे टाइप करूँगा तो यहाँ पे हिंदी टाइप होगा, राइट, हिंदी में टाइप हो रहा है, आपको दिखाई दे रहा है अभी। अब मुझे फिर से इंग्लिश में टाइप करना है तो फिर से यहाँ पे जाना पड़ेगा, फिर कैलिब्री करना पड़ेगा और फिर यहाँ पे ये टाइप होगा। तो इससे अच्छा आप इसके लिए एक शॉर्टकट की बना दो। कैसे बनाना है दिखाता हूँ। उसके लिए करना क्या है, आपको यहाँ पे ऊपर फाइल मेनू दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, स्टेप बाय स्टेप देखिएगा। फाइल मेनू के अंदर नीचे आपको मिल रहा है ऑप्शंस, राइट। फाइल मेनू के अंदर ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद एक डायलॉग बॉक्स आएगा। डायलॉग बॉक्स के अंदर यहाँ पे आपको मिलेगा कस्टमाइज रिबन करके एक ऑप्शन, इस पे मैंने क्लिक कर दिया है। उसके बाद नीचे आपको keyboard shortcuts ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, कस्टमाइज, राइट। तो यहाँ पे कस्टमाइज बटन पे क्लिक करेंगे कीबोर्ड शॉर्टकट में। फिर कस्टमाइज पे क्लिक करने के बाद जो डायलॉग बॉक्स आ रहा है कस्टमाइज कीबोर्ड का, उसमें आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है, स्क्रॉल करके नीचे आना और यहाँ पे फॉन्ट्स करके आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा। ये देखिए मैंने सिलेक्ट किया फॉन्ट्स, और फॉन्ट्स में आपको जो तो फॉन्ट चाहिए उनको शॉर्टकट की आपको असाइन करनी है। जैसे मेरे केस में मुझे कैलिब्री चाहिए था तो मैंने ये कैलिब्री को सिलेक्ट किया और यहाँ पे ऑलरेडी मैंने शॉर्टकट की असाइन किया। अगर मैं इसे चाहिए तो रिमूव कर सकता हूँ। अभी मैंने इसको कंट्रोल शिफ्ट बी किया है तो मैं इसे पहले रिमूव कर देता हूँ और फिर से असाइन करके दिखाता हूँ। आपको असाइन करने के लिए क्या करना है, देखिए यहाँ पे कैलिब्री पे क्लिक किया, यहाँ पे प्रेस न्यू शॉर्टकट की, तो मैं यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और यहाँ पे ए प्रेस करूंगा। इसके लिए जो भी शॉर्टकट की आप रखना चाहते हो वो आप रख सकते हैं। कंट्रोल शिफ्ट ए रखो, कंट्रोल शिफ्ट बी रखो, कंट्रोल शिफ्ट सी रखो, तो जो भी आप रखना चाहते हैं यहाँ पे आप रख सकते हैं। कंट्रोल शिफ्ट के साथ ही रखो क्योंकि कंट्रोल ए से सिलेक्ट ऑल होता है, कंट्रोल बी से बोल्ड होता है, तो कंट्रोल शिफ्ट के साथ कॉम्बिनेशन रखो। तो मैंने यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट ए प्रेस कर दिया है, जो कि इस कैलिब्री फॉन्ट के लिए शॉर्टकट की अप्लाई हो जाएगी। दोबारा देख सकते हैं आप, मैंने कैलिब्री फॉन्ट सिलेक्ट किया, प्रेस न्यू शॉर्टकट की में कर्सर रख दिया, उसके बाद कंट्रोल शिफ्ट ए प्रेस कर दिया, ये शॉर्टकट की यहाँ पे असाइन हो चुकी है। यहाँ पे असाइन बटन पे क्लिक करना होगा तभी असाइन होगी। ये देखिए यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब मुझे जो हिंदी फॉन्ट चाहिए उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे पहले हिंदी फॉन्ट सिलेक्ट करूंगा। यहाँ पे देखिए इसके लिए मैंने एक शॉर्टकट की असाइन की है, ये रिमूव कर देता हूँ पहले, और यहाँ पे कर्सर रखूंगा, याद रखिए इसमें कर्सर रखना है। फिर कंट्रोल शिफ्ट और मैं यहाँ पे बी प्रेस कर रहा हूँ, कंट्रोल शिफ्ट बी प्रेस करूंगा, असाइन, कंट्रोल शिफ्ट ए और बी। अब हिंदी और इंग्लिश फॉन्ट के लिए मैंने दोनों के लिए अलग अलग शॉर्टकट की यहाँ पे असाइन की है। मैं फाइनली ओके करूंगा। यहाँ पे आके मैं कंट्रोल शिफ्ट ए प्रेस करूंगा और मैं टाइप करूंगा, इंग्लिश में टाइप होगा। कंट्रोल शिफ्ट बी प्रेस करूंगा, ये टाइप होगा, हिंदी में टाइप होगा। वाह, राइट, इस तरह से। लेकिन एक मिनट रुकिए, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर ये ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। दिखाता हूं मैं आपको। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर थोड़ा सा अलग ट्रिक हमें यहाँ पे इस्तेमाल करना पड़ेगा। यहाँ पे कीबोर्ड शॉर्टकट फॉन्ट के लिए नहीं मिलता है, तो हम क्या इस्तेमाल करेंगे, हम मैक्रो का इस्तेमाल करेंगे। कैसे मैं आपको बताऊंगा, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं बताऊं कि अब तक का वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट करो, और साथ ही में चैनल पर नए मेहमान हो तो चाय पी के जाओ, नहीं मजाक कर रहा हूँ, चाय नहीं पीना है, सब्सक्राइब करो ऐसे वीडियो देखने के लिए, क्योंकि मैं लेके आता हूँ आपके लिए amazing computer tips and tricks. फिलहाल हम लोग आगे देखते हैं भाई एक्सेल में ये कैसे होगा। बेसिकली एक्सेल के अंदर मैं यहाँ पे ये वाली फाइल क्लोज कर देता हूँ और नया फाइल ओपन कर लेता हूँ, क्योंकि उसमें मैंने ऑलरेडी बनाया था, राइट। अब यहाँ पे क्या होता है कि आप फाइल में जाते हो, ऑप्शंस में जाते हो और कस्टमाइज रिबन में जाते हो। यहाँ पे आपको कीबोर्ड शॉर्टकट असाइन करने के लिए ऑप्शन नहीं मिल रहा है जो कि वर्ड में मिल रहा था। तो ऐसे केस में हमें क्या करना पड़ेगा, हम सिंपल सा काम करेंगे, हम अपना मैक्रो रिकॉर्ड करेंगे। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे डेवलपर टैब, डेवलपर टैब नहीं है तो कोई बात नहीं है, व्यू में जाओ, राइट। व्यू में भी मैक्रो में रिकॉर्ड मैक्रो ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है, या डेवलपर में भी रिकॉर्ड मैक्रो मिलता है। डेवलपर टैब नहीं है तो उसे एक्टिवेट कर लो राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाकर, राइट। यहाँ पे राइट क्लिक करो, कस्टमाइज the ribbon, और कस्टमाइज रिबन में यहाँ पे डेवलपर टैब को चेक रखो, ठीक है। मैं यहाँ पे रिकॉर्ड मैक्रो कर रहा हूँ। देखिए ये सिंपल स्टेप्स फॉलो करना है आपको। पहले रिकॉर्ड मैक्रो, यहाँ पे एक शॉर्टकट की असाइन कर देनी है मैक्रो को, शॉर्टकट की असाइन करना मत भूलो, राइट। तो मैं यहाँ पे जो शॉर्टकट की असाइन कर रहा हूँ वही करूँगा। चलो कंट्रोल शिफ्ट ए करना चाहता हूँ तो मैं कैपिटल में ए लिख दूंगा, बस यहाँ पे कैपिटल वाला ए लिखूंगा तो ऑटोमेटिकली कंट्रोल शिफ्ट ए आएगा।
याद रखिए वर्ड के अंदर आपको कंट्रोल शिफ्ट ए प्रेस करना पड़ रहा था, यहाँ पे बस आपको कैपिटल में ए लिखोगे तो ऑटोमेटिकली कंट्रोल शिफ्ट ए यहाँ पे अप्लाई, क्योंकि कंट्रोल पहले से शिफ्ट ऑटोमेटिक आ जाएगा अगर आप कैपिटल ए यहाँ पे टाइप कर दे तो। ओके, तो ये है, मैं चाहता हूँ कि भाई इसके अंदर हिंदी में टाइप हो, अब मैं उल्टा करना चाहता हूँ या फिर कंट्रोल शिफ्ट बी करता हूँ हिंदी के लिए। चलो ठीक है, जो भी आप करना चाहते हैं आप ऐसा आप कर सकते हैं, ए बी के बीच में जो भी आप रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे उसकी शॉर्टकट की मैंने बी रखी है, ओके कर रहा हूँ मैं हिंदी टाइप करने के लिए। तो ओके करने के बाद यहाँ पे जाऊँगा मैं, ऊपर दिखाई दे रहा है, और यहाँ पे बस शिवाजी 05 फॉन्ट सिलेक्ट करूँगा, that's it. मतलब रिकॉर्डिंग चालू हो गया। उसके बाद मैंने क्या किया, बस यहाँ पे फॉन्ट चेंज किया, कुछ भी नहीं किया। मैक्रो क्या करता है, स्टेप्स को रिकॉर्ड कर लेता है। और अभी आपको स्टॉप रिकॉर्डिंग करनी है, तो स्टॉप रिकॉर्डिंग में वापस डेवलपर में जाओ, stop recording, that's it. Okay, अब क्या करना है, दोबारा रिकॉर्ड चालू करो। दूसरी शॉर्टकट की है कंट्रोल शिफ्ट ए वाली, तो मैं कैपिटल में ए टाइप करूंगा। अब इसमें इंग्लिश चाहता हूँ, मैंने पहले बी लिखा और हिंदी असाइन कर दिया उसको, ओके। अब देखिए मैक्रो 2 नाम है इसका, नाम नहीं बदला तो भी चलेगा, इसको इंग्लिश हिंदी नाम भी आप रख सकते हैं, नहीं रखा तो भी चलेगा, क्योंकि हम शॉर्टकट की से एक्सेस करना चाहते हैं। तो यहाँ पे नाम मैक्रो 1 2 वो रहने दो, लेकिन शॉर्टकट की प्रॉपर असाइन करो। अब यहाँ पे ओके करो। ओके करने के बाद करना क्या है दोस्तों, होम टैब में जाना है और यहाँ पे बस आपको जो फॉन्ट चाहिए, मुझे चाहिए यहाँ पे कैलिब्री, कैलिब्री चाहिए, कैलिब्री लाइट नहीं चाहिए, कैलिब्री चाहिए, चलो ठीक है, एंटर कर दिया। ओके, उसके बाद क्या करेंगे बताओ, डेवलपर में जाओ, stop recording, that's it, that's it, हो गया। अब आप यहाँ पे अभी आप जो टाइप करोगे वो इंग्लिश में आ रहा है, राइट। अब मुझे नीचे हिंदी में टाइप करना है, तो मैं कीबोर्ड पे कंट्रोल शिफ्ट बी प्रेस करूंगा और टाइप करो, हिंदी में आ रहा है। कंट्रोल शिफ्ट ए प्रेस करो, इंग्लिश में आ रहा है, English to Hindi, Hindi to English. और हाँ दोस्तों, एक और इम्पॉर्टेंट बात जो कि हमने इस फाइल में मैक्रो रिकॉर्ड किया है, मैक्रो फाइल है, तो इसे सेव करते समय जब ये सेव एज टाइप का डायलॉग बॉक्स आता है तो इसमें आपको एक्सेल मैक्रो इनेबल सिलेक्ट करना होगा, जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। ये फाइल नॉर्मल एक्सेल फाइल नहीं है, ये है Excel macro enable workbook file. तो इसे इस तरह से आपको रख के फाइल का नाम देके सेव करना होगा। भाई जादू का कोट पहनने की आपको ज़रूरत नहीं है, आपको ये आ गया, आ गया तो वही इस वीडियो को आपने ऑलरेडी लाइक तो किया ही होगा, शेयर भी करो अपने किसी कम से कम एक दोस्त के साथ, अभी के अभी, अभी के अभी, अभी के अभी, कितनी बार बोलूँ, शेयर कर दो। और साथ ही में लर्न मोर शॉर्ट्स या फिर real tutorial, Excel tutorial channels को भी सब्सक्राइब करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, मेरी वेबसाइट को भी चेकआउट करो। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर अगले ऐसे इंटरेस्टिंग टिप्स और ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, बाय बाय।